मामा शिवराज का ये बुल्डोजर उन राक्षेसों के घरों पर गरज रहा है जिन्होंने एक मेले में गई लड़की को छिड़ा और उसके भाई ने इसका विरूत किया तो उसकी लिंचिंग कर उसे मौत के घाट उतार दिया लड़की छिड़ने वाले और कतल करने वाले आरोपियों की पहचान सलमान, जीशान, इश्राक, सली मुर्फ सद्दाम, उस्मान के रूप में हुई है इनके अलावा एक नाबालिक आरोपी भी है जिसे पुलिस ने हिरासत में रखा है पुलिस ने अब तक 6 आरोपियों को गिरफतार कर लिया है, बाकी 3 अभी भी फरार बताये जा रहे है फरार आरोपियों के पहचान यासर, शकील और अकील के तौर पर हुई है और पुलिस इनके तलाश में जुड़ गई है मामला महाकाल की नगरी उजयन से सामने आया है, जहां आयोजित कार्तिक मेले में जूला जूल रही एक हिंदू यूती से मुस्लिम योकों ने छिरचाड की इस पर जब उसके भाई ने विरोध किया, तो उन लोगों ने अपने साथियों को बुला कर चाकू से उस पर हमला किया और उसकी लंचिंग कर उसे मौत के घाट उतार दिया मृतिक की पहचान दीपक उर्फ दीपू जादम के रूप में हुई है, जिसका पोस्पाटम कर शव को परिवार के हवाले कर दिया गया है और आरोपितों को सजा देने का काम शुरू हो चुका है कुछ अपराधियों के घरों पर अभी बुल्डोजर चल चुका है और कुछ के घरों को नेस्ता नाबूत करने की यूजना बनाई जा रही है अभी तीन आरोपितों के घरों को बुल्डोजर चला कर फस्त किया जा चुका है जबकि बाकी आरोपितों के घरों को वेरिफाई करके उन पर कारवाई करने की बात की जा रहे हैं। गरफतार आरोपितों में से एक का परिवार किराय के मकान में रह रहा था। उनको भी मकान मालिक ने मकान खाली करने को कह दिया। मतलब जो लड़कियों को छेड़ेगा उसे बेघर करने का मामा ने पूरा इंतजाम कर रखा है। गिररपॉर्ट वीके न्यूज